चलिए आज आपसे बात कर रही हूँ कैसे होते हैं वो लोग जिनका जन्म होता है किसी भी महीने की 2 तारीख को, लेकिन उनकी जन्मतिथि को जोड़ने से अब भाग्यांक आ गया 3। उनकी सक्सेस, उनको कामयाबी किस चीज़ से मिलेगी, जुड़े रहिए। Hi everyone, this is Jaya Karamchandani. Welcome to Invincible Passion Talk Show, जहां हर हफ्ते आपसे आप ही के अंकों और ग्रहों से जुड़ी हुई बात करती हूं। और आज हम बात कर रहे हैं इस सीरीज में अंक 2 अगर है आपका मूलांक और भाग्यांक है 3, तब आपको कामयाबी कैसे मिलेगी, आपके जीवन में स्ट्रगल किन चीज़ों से आते हैं और मेरे कुछ सुझाव। इससे पहले शेयर करूं, जल्दी से सब्सक्राइब करें और जुड़ जाएं हमारे इस इनविंसिबल परिवार से, ताकि हर हफ्ते ये वेंसडे और संडे को जो इंग्लिश और हिंदी में एपिसोड्स रिलीज होते हैं आप तक पहुंच सके। अब मूलांक 2 कौन है? वो मान लीजिए किसी भी महीने की 2 तारीख को 11, 20 या 29 को जिनका जन्म हुआ है और पूरी की पूरी जन्मतिथि को जोड़ने से जिनका आ जाता है 3, 3 आ सकता है, 30 आ सकता है, किसी भी तरीके से, क्योंकि डबल डिजिट को, 2 अंक की संख्या को जोड़ने पर सिंगल डिजिट जो आता है आपका वो आना चाहिए 3। अब देखिए 2 को जोड़ लिया हमने चंद्रमा से और 3 है गुरु से, कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। तो ऐसे लोगों की पर्सनालिटी कैसी होगी? भावुक होते हैं, इमोशनल होते हैं, काउंसलिंग या इनसे सलाह मशवरा करना लोगों को पसंद है और इन्हें सलाह देना भी पसंद होता है। खाने के शौकीन होते हैं और कहीं शायद गॉसिप भी करते हों। बहुत जल्दी दिल की बात दूसरों से शेयर कर देते हैं और इनको कंफ्यूजन बहुत होता है, मेंटल क्लैरिटी नहीं होती कि करना क्या है। अब उनके लिए क्या करें, मेरे कुछ बोनस टिप्स अभी एपिसोड में आप जुड़े रहिए, वो भी आपको पता चलेंगे। अब पर्सनालिटी अदरवाइज दिल के बहुत अच्छे होते हैं, इमोशनल होते हैं और दिल फेंक होते हैं, या यूँ कहूँ रोमांटिक स्वभाव थोड़ा सा होता है। किसी ने दो शब्द प्यार के कहे तो ये उनकी बात मान जाते हैं। मैरिज की बात करूं तो लव मैरिजेस भी हो सकती हैं, लेकिन हो सकता है बचपन से जिन्हें जानते थे या दोस्त थे जान पहचान में, उनसे भी शादी हो जाए, और नहीं तो अपनी पढ़ाई पे या रिलेशनशिप पे इनका फोकस ज़्यादा रहता है। They are loyal, हाँ इन्हें अच्छा लगता है, काम से पीछे नहीं भागते, पर अगर कोई तारीफ कर दे, दो पल इनके साथ बैठ जाए, वो इन्हें बहुत पसंद आता है। ओवरऑल मैरिज जिनके साथ भी इनकी होती है उनको बहुत सपोर्ट करते हैं, उनके साथ मन से जुड़े होते हैं।
मनी की बात कहूँ तो इस कॉम्बिनेशन वालों को थोड़े से फाइनेंशियल स्ट्रगल्स होते हैं, वो इसलिए कि इनको मेंटल क्लैरिटी नहीं रहती कि लाइफ में इन्हें करना क्या है। आज ये मन किया तो कर लिया, कल ये मन किया तो कर लिया, और इस चक्कर में वो बहुत कंफ्यूजन में इनकी सक्सेस में डिले हो जाती है और कहीं पर भी ज़्यादा समय तक बंद कर या टिक कर रहना वो भी इन्हें पसंद नहीं। कोई इन्हें रोक दे इनके घूमने फिरने या खाने के शौक को, वो बात भी इन्हें पसंद नहीं आती। अदरवाइज उम्र बढ़ने के साथ साथ इनमें जैसे जैसे ये स्टेबिलिटी आती है, अपनी सोच में स्पष्टता आती है, उनकी सक्सेस और ग्रोथ होने लगती है। अब ओवरऑल चंद्रमा से जुड़ा है और गुरु से जुड़ा है, तो इन दोनों के ही फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स आपको इनकी पर्सनालिटी में, व्यक्तित्व में दिखेंगे। हमने अभी तक बात करी इनकी पर्सनालिटी कैसी होती है, कौन से लोग होते हैं, उनकी शादी इनकी एक खास ख्वाहिश होती है वो कि ये इन्हें मशहूर होना है। They want to be known and become famous. ये इनका शायद एक वीक पॉइंट भी है जो आसपास के लोग या रिश्तेदार जान पहचान वाले जानते हैं कि इनसे काम कराना हो तो कैसे कराएं। अब यहाँ पे यहीं से जुड़ी हुई बात हो जाएगी इनके करियर की, तो yes, media, movie industry, creative fields में इनको सक्सेस मिलती है, यानी मेडिसिन में भी जा सकते हैं। कोई भी वो चीज़ जैसे तरल पदार्थ हुए, लिक्विड इंडस्ट्री, दूध की हो गई, पानी से जुड़ी हो गई, कम्युनिकेशन में भी फ्लो आता है तो जा सकते हैं। क्रिएटिव इंडस्ट्रीज़ में एब्सोल्युटली, चाहे वो कवि हो जाएं, लेखक हो जाएं या जर्नलिज्म में चले जाएं, पर कहीं ना कहीं मीडिया से जुड़ना इन्हें पसंद आता है और सक्सेस भी मिलती है। और वैसे ही सिखाने के शौकीन होते हैं तो एजुकेशन इंडस्ट्री में भी कामयाबी मिलती है, रिसर्च में भी कामयाबी मिलती है और मनी रिलेटेड मैटर्स में भी, जैसे बैंकिंग, चार्टर्ड अकाउंटेंट, सीपीए या आ, मनी का लेन देन हो गया, जो अकाउंटेंट्स होते हैं उनका भी काम कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी से भी जुड़कर काम कर सकते हैं, टीचिंग, हीलिंग, एस्ट्रोलॉजर, न्यूमरोलॉजिस्ट भी हो सकते हैं। पर जो भी काम करते हैं उनमें जल्दी जल्दी स्विच ना करें, क्योंकि फिर स्टेबिलिटी में इनको दिक्कत होती है। अब क्या करें, पहली चीज़ तो ये अपने लकी नंबर्स यूज़ करें, वन टू नाइन का कॉम्बिनेशन। एक तारीख हो गई, दस हो गया, उनतीस हो गया, अट्ठाईस हो गया, तो जोड़ने से आएगा एक। ऐसे ही दो सीरीज़ और नौ वाले हैं। अब अगर ये दिनों का कहूँ तो मंडे, संडे एंड थर्सडे इनके लिए ख़ास अच्छे होते हैं। रंगों में light colours, light pink, light green, ये कलर्स ये ज़्यादा यूज़ करें। हेल्थ से रिलेटेड आमतौर पर जो इन्हें इश्यूज होते हैं वो है डाइजेशन, लीवर या पानी के कहीं पानी से जुड़ी हुई समस्या या शरीर में कहीं वेट बढ़ गया है, हड्डियों में दर्द हो जाएगा। ओवरऑल जहाँ इन्हें इश्यूज आती हैं, इनकी एनजाइटी, स्ट्रेस रिलेटेड जुड़ी हुई बातें, और जो वो स्ट्रेस होती है इस वजह से इन्हें सिर दर्द भी हो सकता है या ये ओवर ईटिंग करके इनका वेट भी बढ़ जाता है।
अगर ये अपने लकी कलर्स, लकी दिन, इन सब का इस्तेमाल करते हैं तो वो इन्हें लाइफ में ग्रोथ मिलेगी। अब अगर सारी चीज़ें करी आपने और आपको लगता है कि आपका लाइफ में ना वो फोकस नहीं होता, मेंटल क्लैरिटी नहीं है आपको, तो आपको मेडिटेशन और योगा बहुत सूट करेगा। ज़रूरी नहीं वो मेडिटेशन या ध्यान आप एक घंटे का करें, नियम से अगर 10 मिनट भी आप रोज़ करते हैं तो वो आपको मेंटल क्लैरिटी देगा। क्योंकि आपकी सक्सेस में जो सबसे बड़ी स्ट्रगल आती है वो है आपकी इनडिसाइसिवनेस। करना सौ चीज़ें चाहते हैं पर कर नहीं पाते। और ये सिलसिला कहूँगी कि जीवन के शुरुआती समय 28 से 30 साल तक चलता है। जैसे ही उस ट्वेंटी नाइन्थ ईयर को पास करते हैं तो इनको अचानक से एक मैच्योरिटी आ जाती है। तब तक जीवन ने भी इन्हें बहुत अच्छे से सिखा रखा होता है कि कैसे रिश्ते निभाएं या क्या कहना चाहिए और नहीं कहना चाहिए। तब ये डिवर्ट हो जाते हैं, क्योंकि नंबर थ्री है अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में आए तो कहीं ना कहीं चाहे देर सवेर आपका काम हो जाएगा। इनविजिबल डिवाइन ब्लेसिंग्स, ये मान लीजिए कि आपके जीवन में जब भी आप कहीं पर अटकेंगे तो कहीं ना कहीं वो ईश्वर किसी भी रूप में आके आपकी मदद करेगा। हाँ, अगर 29 तक आपका लाइफ का कर्व कुछ ऐसे रहा है कि आज ग्रोथ है कल नहीं है, तो उस एज के बाद 29 के बाद जैसे ही 30 के होंगे तो आप जिस भी क्षेत्र से जुड़ जाते हैं वो एक बदलाव लाता है। फिर वो करियर शायद आपकी पढ़ाई से जुड़ा हुआ ना हो, शायद आपको अचानक से नए शौक हो या हॉबी हो या किसी चीज़ में इंटरेस्ट आ जाए, तो उस चीज़ को अगर आप जुड़ के लग जाते हैं तब आपको उस चीज़ में सक्सेस और ग्रोथ, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और नेम फेम भी मिलता है। क्योंकि देखिए ज़िंदगी के शुरुआत के 28 से 29 साल तक आपका डे नंबर एक्टिव होता है और ये डे नंबर 2 चंद्रमा से जुड़ा है। रिलेशनशिप के लिए क्रेविंग होती है कि रिश्ते में जिनके साथ जुड़े वो भी उनको वैसे ही रिस्पेक्ट और अप्रिसिएशन दें। अगर तब स्ट्रगल रहता है, क्योंकि चंद्रमा जैसे घटता बढ़ता है तो इनकी लाइफ की भी स्टोरी कुछ ऐसी ही होगी कि जैसे ही वो 29 क्रॉस कर जाते तब उनका 3 Lifepath भाग्यांक एक्टिव हो जाता है। तो अगर कंसल्टिंग से, टीचिंग से, एजुकेशन से, सलाह मशवरा या रिसर्च या मेडिसिन, इनसे आप ऑलरेडी जुड़े हैं तो कहीं ना कहीं साइड में भी एक कोई हॉबी अपना लीजिए जिसमें कि आप कुछ सीखते रहते हैं। क्योंकि जब तक आप सीखते हैं आपका माइंड फोकस होता है, क्योंकि नंबर 2 की एनर्जी कहीं ना कहीं आपको इतना एंजाइटी और स्ट्रेस देती है तो शायद आप समझ ही नहीं पाते कि करना क्या है। कोई चीज़ डिसाइड करी, फिर किसी ने कुछ कह दिया, अचानक से आपका थॉट बदल जाता है। कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। अगर इसके बाद भी अगर आपको आपकी लाइफ में स्ट्रगल लगते हैं तब आप क्या करें? यहाँ एक चीज़ ये ज़रूर कहूँगी, जो मैं आज आपसे बात शेयर कर रही हूँ, ज़रूरी नहीं कि हर वो व्यक्ति जिसका मूलांक 2 भाग्यांक 3 हो उसके साथ एप्लीकेबल होगा। कुछ चीज़ें होंगी ज़रूर आपको लगेगा कि हाँ आप ऐसे हैं, कुछ चीज़ें नहीं होंगी, पर ये अनुभव रहा है बहुत सारी बर्थ डेट्स को इवैल्यूएट करने के बाद। तो एक तो आप ये एफर्मेशन रोज़ाना बोल सकते हैं, क्योंकि आपको कॉन्फिडेंस की कमी होती है और क्लैरिटी नहीं आती। I am confident and worthy of success. I am confident and worthy of success. अभी आप कब बोलें? किसी भी दिन शुरू कर सकते हैं, किसी भी समय बोल सकते हैं। और जब बोलें, कहूँगी कि सिर्फ इसे शब्द न माने, इनके जो मीनिंग्स हैं उनके साथ भी जुड़ें कि I am confident, हाँ मैं कॉन्फिडेंट हूँ, एंड वर्दी ऑफ सक्सेस, कामयाबी के लायक हूँ। क्योंकि कहीं ना कहीं आप में ये एम्बेरसमेंट या इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स भी आ जाता है कि हाँ मेरे से तो नहीं होगा, हमारे जैसे नहीं कर सकते। दैट इज़ एब्सोल्युटली रॉन्ग, क्योंकि अंक कुछ भी हो, ग्रह कुछ भी कह लें, काम आपकी सोच वैसे ही करती है जैसे ईश्वर किसी को कितनी भी महंगी गाड़ी दे दे, गाड़ी को चलाने के लिए गाड़ी में गैस या फ्यूल तो चाहिए। तो आपकी सोच वैसे ही काम करती है कि हाँ मैं कर लूँगा, बात आसानी से हो जाएगा। ये एफर्मेशन आप 5 मिनट बोल सकते हैं, 1 मिनट बोल सकते हैं, लेकिन जब बोलें तो कनेक्ट विद इट्स मीनिंग। उम्मीद करती हूँ एपिसोड आपको पसंद आया है कि आज इस में हमने बात करी पर्सनालिटी की, ग्रहों से जुड़ी हुई बातें, लकी कलर्स, कुछ एफर्मेशन और प्रैक्टिस में आप अपने सोच में भी परिवर्तन लाएं। ज़रूर बताइए कि आपको कौन सी बात पसंद आई। मिलती हूँ आपसे, टेक केयर।